दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। Indian railway finance corporation limited को लेकर कुछ बड़ी अपडेट्स यहां पर निकल कर आ रही है। जैसा कि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि IRFC का आईपीओ आपको रिसेंटली यहां पर जनवरी के मंथ में देखने को मिला था। उसके बाद में इस शेयर के अंदर आपको डे बाय डे करेक्शंस देखने को मिल रहे थे, लेकिन अभी पिछले कुछ एक महीने से इसके अंदर काफ़ी अच्छे मूवमेंट आपको देखने को मिले। अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की भी बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन को भी तेईस रुपये पंचानवे पैसे का शेयर ने हाई बनाया और साथ ही साथ इसकी जो क्लोजिंग आई है वो भी यहाँ से पंद्रह पैसे अबव की यहाँ से निकल कर आई है। चलिए ये सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन IRFC की तरफ से निकल कर आ रही है वो है इसके प्राइवेटाइजेशन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट यहाँ पर मन बना रही है IRFC के स्टेक को सेल करने का। जी हाँ दोस्तों, ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है यदि आपने IRFC के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर आप इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो। कंप्लीट न्यूज़ जानेंगे। उसके पहले IRFC की अगर वॉल्यूम बेस्ड काम की तरफ नज़र मारें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान IRFC के अंदर आपको दो करोड़ तेरह लाख क्वांटिटी ट्रेड होते हुए देखने को मिली, जिसके सामने इकहत्तर लाख क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है और डिलीवरेबल बेस क्वांटिटी का परसेंटेज लगभग आपको यहाँ से चौंतीस परसेंट के करीबन का देखने को मिल रहा है। IRFC के रिजल्ट का तो सभी को इंतज़ार है ही, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि IRFC के अंदर जो ये न्यूज़ निकल कर आई है जिससे यहाँ पर बहुत ज़्यादा तहलका मच गया है। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट यहाँ पर वापस ऑफर फॉर सेल यहाँ पर ला सकती है, जिसके माध्यम से गवर्नमेंट अपने स्टेक को पूरी तरीके से यहाँ पर रिड्यूस कर सकती है और IRFC का जो यहाँ पर अभी के टाइम पर पूरा दारोमदार है वो यहाँ पर गवर्नमेंट ट्रांसफ़र करने वाली है प्राइवेटाइजेशन को लेकर। यानी कि अभी आपको जो यहाँ पर प्रमोटर्स का स्टेक 86% के अप्रोक्स देखने को मिल रहा है, ये स्टेक अब आपको यहाँ पर 75% के करीबन देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ पब्लिक का स्टेक जो यहाँ पर आपको 13.64 का देखने को मिल रहा है, ये स्टेक आपको लगभग 25% के करीबन का देखने को मिल सकता है। अगर ऐसा होता है तो आपको इससे क्या बेनिफिट होगा, साथ ही साथ क्या नुकसान होंगे, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। IRFC अगर यहाँ पर गवर्नमेंट इसका प्राइवेटाइजेशन करती है तो यहाँ पर अगर ऑफर फॉर सेल लाया जाएगा तो यहाँ पर आपको इस शेयर की प्राइस के अंदर और थोड़े से करेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आफ्टर ऑफर फॉर सेल आपको इसके अंदर बूम देखने को मिल सकता है, यानी कि इसकी शेयर प्राइस आपको 25 से 30 रुपए के करीबन की देखने को मिल सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए जो एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया है वो यहाँ पर IRFC के अंदर फुलफिल होना चाहिए, क्योंकि रिसेंटली जनवरी के मंथ में ही यहाँ पर IRFC का IPO आपको आते हुए देखने को मिला था और मिनिमम यहाँ पर 3 साल का क्राइटेरिया रहता है।
यानी कि अगले तीन साल तक IRFC के अंदर गवर्नमेंट अगर अपने स्टेक को रिड्यूस करती है तो यहाँ पर 2024 तक आपको IRFC पूरी तरीके से प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाते हुए देखने को मिल सकती है। हालांकि अभी तक ये सिर्फ न्यूज़ निकल कर आ रही है, कोई ऑफिशियल अपडेट यहाँ पर निकल कर नहीं आई है और ऐसा नहीं है सिर्फ IRFC ही इसके अंदर इंक्लूड है। कुल मिलाकर आठ कंपनियों का यहाँ पर प्राइवेटाइजेशन होने की बात निकल कर आ रही है, जिसमें गवर्नमेंट अपने स्टेक को पूरी तरीके से रिड्यूस करना चाहती है और इसकी जितनी भी जवाबदारी है यानी कि मेजोरिटी शेयर्स वो प्राइवेटाइजेशन के हाथ में देना चाहती है। और जैसा कि आपको पता है कि 51% का स्टेक अगर प्राइवेटाइजेशन के हाथ में चल जाता है तो यहाँ पर कंपनी को जो रन करना, कंपनी के डिसीजन वो भी सारे यहाँ पर डाइवर्ट हो जाएंगे। तो अगर ऐसा होता है तो अल्टीमेटली इसका बेनिफिट भी यहाँ पर IRFC के शेयर होल्डर्स को देखने को मिलेगा। बात करें IRFC के चार्ट के बारे में तो IRFC का चार्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आपको चार्ट के अंदर ज़्यादा कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिलेंगे। यानी कि जब मार्केट के अंदर इसका आईपीओ आया था और अगर आपने भी इसके अंदर आईपीओ के अंदर लगाया था IRFC के अंदर, तो उसके बाद सबसे बड़ा हाई आपको इसके अंदर छब्बीस रुपये सत्तर पैसे का जनवरी मंथ के अंदर ही देखने को मिला था। उसके बाद से कंटिन्यूसली आपको इसके अंदर करेक्शंस देखने को मिल रहे थे और पिछले कुछ टाइम से तो ये कंसोलिडेशन फिगर्स में ही यहाँ पर ट्रेड कर रहा था, कोई बड़े मूवमेंट आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहे थे। लेकिन जैसे ही रिसेंटली यहाँ पर IRFC को लेकर यानी कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन को लेकर यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आई थी कि उसे ऑल वर्ल्ड इंडेक्स के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है और ये इंक्लूडिंग जो है वो थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी फर्स्ट जून से एप्लीकेबल हो गई है। उसके बाद से इसकी शेयर प्राइस के अंदर आपको थोड़ा सा बूम देखने को मिला, जो यहाँ पर अभी शेयर तेईस से चौबीस रुपए के अप्रोक्स आपको देखने को मिल रहा है। चलिए अब बात कर लेते हैं IRFC के रिजल्ट और डिविडेंड के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर डिविडेंड के लिए जो अपडेट है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। यदि आपको नहीं पता है तो यहाँ बता देना चाहता हूँ कि IRFC ने रिसेंटली अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में एक रुपये पाँच पैसे पर शेयर्स का यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया था। अब बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में। तो जैसा कि यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि IRCTC, जी हाँ दोस्तों, IRCTC के रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे क्वार्टर थ्री के 28 जनवरी 2021 को। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम तो यहाँ पर IRFC को डिस्कस कर रहे हैं तो IRCTC की बात कहाँ से आ गई। तो एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है वो है IRCTC जैसे ही अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर कर देगी, उसके रिसेंटली आपको कुछ टाइम बाद ही यहाँ पर IRFC के रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। हालांकि I R, IRCTC ने भी अभी तक अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेकर कोई डेट अनाउंस नहीं करी है, लेकिन जैसे ही कोई अपडेट यहां पर निकल कर आएगी वो आपको हमारे चैनल के द्वारा शेयर कर दी जाएगी।
चलिए अब बात कर लेते हैं IRFC के यहाँ पर कुछ नंबर्स के बारे में, क्योंकि अगर आप किसी शेयर के अंदर, किसी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको उसके फाइनेंशियल नंबर्स का बैकग्राउंड यहाँ पर पता होना चाहिए। तो क्वार्टरली रिजल्ट को अगर हम यहाँ पर एनालिसिस करें तो कंपनी के क्वार्टरली परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी यहाँ से हमें देखने को मिल रही है। अगर हम यहाँ पर IRFC के मार्च जो दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने रिजल्ट डिक्लेयर किया है उसके अगर रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी ने उनचालीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू डिक्लेयर किया है। साथ ही साथ अगर नेट प्रॉफिट की तरफ भी अगर आप नज़र मारेंगे तो सितंबर के कंपेयर में कंपनी का नेट प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा इंक्रीज हुआ है, जिसी को जिसको ही देखते हुए यहाँ पर कंपनी ने डिविडेंड को लेकर यहाँ पर अनाउंसमेंट करी थी। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस भी लगाई जा रही है कि जनवरी, फरवरी और मार्च के क्वार्टर में आपको, यानी कि क्वार्टर फोर में इंडिया के अंदर आपको लॉकडाउन देखने को नहीं मिल रहा था, जिसके कारण रिजल्ट काफ़ी अच्छे आने की उम्मीदें हैं और रिजल्ट अच्छे आने की उम्मीदें हैं। तो कंपनी ने जो लास्ट टाइम अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड डिक्लेयर किया था, यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस लगाई जा सकती है कि IRFC की तरफ से वापस आपको यहाँ पर डिविडेंड देखने को मिल सकता है। IRFC के अगर हम यहाँ पर फाइनेंशियल नंबर्स की तरफ बात कर रहे हैं और अगर उसके रिजर्व को भी आप यहाँ से देखेंगे तो कंपनी ने जो मार्च 2020 में रिजर्व डिक्लेयर करे हैं वो भी काफ़ी अच्छे यहाँ से देखने को मिल रहे हैं। यानी कि मार्च 2019 में कंपनी के रिजर्व 15,648 करोड़ रुपए के थे, जो कि मार्च 2020 में बढ़कर 19,081 करोड़ रुपए पर पहुँच गए हैं। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी चल रही है इस कंपनी की। अगर आप कम्युनिटी सेंटीमेंट्स को भी चेक करेंगे तो यहाँ पर 73% बाय की कॉल निकल कर आ रही है IRFC को और 10% यहाँ पर होल्ड की कॉल निकल कर आ रही है। यानी कि ओवरऑल 83% यहाँ पर इन्वेस्टर्स इसे खरीदने की सलाह दे रहे हैं। लेकिन IRFC के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के पहले एक चीज़ आपके माइंड में बहुत ज़्यादा क्लियर होना चाहिए कि ये शेयर्स एक स्लो गति से चलने वाला शेयर है, यानी कि इसके अंदर आपको कोई बड़े अप डाउन्स देखने को नहीं मिलते हैं। तो यदि आप एक ऐसे शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं जिसके अंदर आप जल्दी से इन्वेस्टमेंट करें और जल्दी से आपको रिटर्न्स भी अर्न हो जाए, तो उसके लिए ये शेयर्स नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इस शेयर के अंदर आने वाले एक से दो साल तक आपको कोई बड़े टारगेट देखने को नहीं मिल सकते हैं। लेकिन एक चीज़ है कि यहाँ पर आपको डिविडेंड देखने को मिल सकता है रेगुलर बेसिस पे, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। साथ ही साथ अगर इंडियन रेलवे के अंदर कोई बड़ा प्रोजेक्ट कंपनी के हाथ में आता है तो उसका अल्टीमेट बेनिफिट यहाँ पर IRFC के शेयर होल्डर्स को भी हो सकता है। IRFC के अगर वॉल्यूम बेस्ड काम की तरफ भी अगर आप नज़र मारेंगे तो IRFC के अंदर वॉल्यूम बेस्ड काम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान एनएसई और बीएसई में IRFC की दो करोड़ क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जिसके सामने लगभग चौंतीस परसेंट क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं वो खासकर इस शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको आपका डाउट क्लियर कर ही चुका हूँ कि यदि आप IRFC को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म का व्यू रखते हुए और पेशेंस बनाए रखना होगा। ये शेयर ऐसे हैं जिनके अंदर आपको पेशेंस बनाए रखना होगा, क्योंकि इनके अंदर आपको बिल्कुल भी यहाँ पर अप डाउन्स देखने को ज़्यादा नहीं मिलने वाले। हालांकि अगर टेक्निकल लेवल्स को चेक करें, टेक्निकल रेटिंग यहाँ से चेक करें तो IRFC को लेकर टेक्निकल रेटिंग अभी भी यहाँ पर बुलिश निकल कर आ रही है। तीनों ही चीज़ें यहाँ पर बुलिश है, यानी कि अगर आप IRFC के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली करंट शेयर प्राइस से आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। क्वार्टर फोर के रिजल्ट की डेट क्या रहने वाली है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। IRCTC के जैसे ही यहाँ पर रिजल्ट की डेट डिक्लेयर होगी, होप लगाई जा रही है कि उसके बाद ही आपको यहाँ पर IRFC के रिजल्ट की डेट भी देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ कंपनी का डिविडेंड यील्ड परसेंटेज भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि लास्ट टाइम भी कंपनी ने अपने प्रॉफिट के साथ साथ अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड भी डिक्लेयर किया था, तो इस बार भी एक्सपेक्टेशन है कि कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर कर सकती है। और तीसरी most important update, offer for sale. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आने वाले दो से तीन सालों में आपको IRFC पूरी तरीके से प्राइवेटाइजेशन के हाथों में जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो अल्टीमेटली उसका बेनिफिट लॉन्ग टर्म में शेयर होल्डर्स को मिलने वाला है। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।